एर मार्केट या कहें स्टॉक मार्केट इस टाइम अपने हाई से 30% नीचे है और सभी लोगों का पॉर्टफोलियो भी 30-50% डाउन है लोगों में टेंशन है इसलिए सब लोग अपना माल बेच कर बाहर निकल रहे हैं क्योंकि काफी सारे लोग अपना काफी सारा पैसा गवा चुके हैं ये टाइम अपनी इन्वेस्टमेंट पर अच्छे रिटरंस कमाने के लिए बहुत ही बढ़िया मोका है इस वकत काफी सारे स्टाउक बढ़िया डिसकाउन्ट पर मिल रहे हैं तो हमें यहां पर अच्छे-च्छे स्टॉक इस टाइम बाए चाहिए ताकि हम अच्छा रिटरंस कमा सकें नमस्कार मेरा नाम है तुशार बुद्धिराजा और आप देख रहे हैं मेरा चैनल ट्रेजर विद तुशार आज हम ऐसे ही पांच स्टॉक्स के बारे में बात करेंगे जो बहुत अच्छे शेयर्स हैं और काफी अच्छे रिटरंस देने के लिए काबिल है पांच स्टॉक्स बताने से पहले अगर आपने अपना डीमेट अकाउंट उपन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिये लिंक से आप अपना डीमेट अकाउंट जिरोधा पर अपन कर सकते हैं और अगर उसमें कोई दिक्कत आती है तो उपर आई बटन पर उसका पूरा ट्यूटोरियल दे रखा है आप वहां से भी सीख सकते हैं हम सब जानते हैं कि मार्किट की इस हालत की विज़ा करोना वाइरस है जिसने पूरी दुनिया के साथ-साथ शेयर मार्किट को भी हिला कर रख दिया है निफ्टी अपने 12,430 के हाई से गिर कर इस ताइम 9,000 के असपथ घूम रहा है तो इस मार्किट ने हमें बहुत अच्छी अपरचुनिटी दी है कि शेयर मार्किट की सेल का फाइदा उठाना सके जैसे ही यह करोना वाइरस का असर कटम हो जाएगा यह गिरी हुई मार्किट अपने न्यू हाई की तरफ चली जाएगी आज हम जिन भी शेयर्स के बारे में बात करेंगे वो सब शेयर्स आपको लॉंग टर्म के लिए अपने पॉर्टपोलियों में रखने हैं मारा पहला स्वाग है इंदुस्तान यूनिलीवर जैसे हम एक यूल या यूनिलीवर के नाम से भी जानते हैं यह FMCG सेक्टर का मार्केट लीडर है इसके प्रॉडक्ट हम हमेशा यूज करते रहते हैं जैसे डव, पेपसोडेंट, किसान कैचप, ब्रू कॉफी और इसकी लिस्ट तो बहुत ही लंबी है इस शेयर ने लास्ट एक साल में 38% से भी जादा का रिटर्न दिया है और आप इसका ट्रैक रिकॉर्ड देख सकते हैं इसने 10 सालों में आज तक कभी भी नेगिटिव रिटर्न नहीं दिया है इसी के साथ हम अपने सेकंड शेयर पर आते हैं जिसका नाम है रिलाइंट, इंडिया की नंबर वन कंपनी इन मार्केट कैपिटल, ये कंपनी निफ्टी की लीडर तो है ही, बूकर से इसके सेक्टर में कोई कॉम्पेटिटर भी नहीं है में काम इसका ओयल रिफाइनरी का है बट इसके अलावा इसके और भी काम है जैसे रिलाइंस, रिटेल, टेली कम्मिनिकेशन, एनरजी, टेक्स्टाइल, एक्सेक्टरा सोड़े टाइम पहले ये इंडिया की ओनली कमपनी थी जिसकी कैपिटल दस लाग करोड क्रॉस कर गई थी, इसके रिटरंस का भी ट्रेक रिकॉर्ड आपके सामने है हर्ट शेयर है हमारा HDFC बैंक, प्राइवेट बैंकिंग का मार्केट लीडर और ओवराल बैंकिंग में सेकेंड नमबर पर आता है इसकी मार्केट कैपिटल 4.9 लाग करोड से उपर की है HDFC बैंक का आल टाइम हाई 1300 के अराउंड है और वहाँ से ये 400 रुपे करेक्ट हो चुका है इसके रिटरंस का भी ट्रेक रिकॉर्ड आप देख सकते हैं कि ओवर अपीरेट क्या बढ़िया रिटरंस दिया है पूर्थ है हमारा बर्जर पेंट ये भी एक लार्ज कैप कमपनी है पेंट की इंडस्ट्री में जाना माना नाम इस कमपनी ने लास्ट एक साल में मोर देन 50% का रिटरं दिया है वो भी इतनी मार्केट गिरे होने के पाद आप इसका पास्ट रिकॉर्ट देखिए इसने 10 सालों तक हर बार इतना बड़िया रिटरं दिया है कि इसको कोई वीट नहीं कर सकता ठीके साथ हम आते हैं अपने लास्ट टॉक जिसका नाम है टॉर्रेंट फार्मा ये शेयर पिछले कुछ समय में काफी अच्छा रिटरं निकाल कर आया है और इसने कंसिस्टेंटली ग्रोथ दिखाई है ये भी एक लाट कैप कंपनी है और इसने लास्ट एक साल में 26% से उपर का रिटरं दिया है और लास्ट 10 एयर्स का भी आप रिकॉर्ड देख सकते हैं जिन भी शेयर्स की आज हमने बात करी है उनके बारे में पहले आप अपनी रिसर्च करें और अपने फाइनेशल एडवाईसर से कंसल्ट करने के बाद ही कोई डिसीजन ले अगर आपके फैमिली मेंबर्स फ्रेंड्स या रिलेटिव में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट नहीं किया है तो उन्हें ये वीडियो शेयर जरूर कीजिए ताकि वो भी अपनी सेविंग्स को इजिली इन्वेस्ट कर पाएं वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कीजिए और चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले थैंक यू